हेलो डियर फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू चैनल जे एस कॉमर्स क्लाशेस ये वीडियो में हम डिस्कस करेंगे TYB.com, TYBA, M.com Part 1, Part 2, Semester 1, 2, 3, 4 M.A. Part 1, Semester 1, 2, 3, 4 के exam date का बाएगी सर, time table का बाएगा Already ये साल पुरा खतम हो गया, January भी चला गया, February भी चला गया और अभी तक मतलब TY और MCOM का कुछ भी अपडेट नहीं आइडल की तरफ से तो प्लीज वीडियो को पूरा देखो इचन एवरिटिंग हम अपडेट करेगे सर्ज के पहले आपने एक वीडियो बनायते उसमें आपने कहा था कि मार्च के एंड में एक्जाम होगा और फैप के एंड में एक्जाम डेट आजाएगी सॉरी टू से यू डेट रिसेंटली बिफॉर दर 10 तो 15 डेज पहले आइडल के जो एक वहां के जो श्टाफ थे तो वहां लोग चल रही थे श्ट्राइट जिसके कारण सभी एक्जाम को पॉस्पॉर्ण कर जागा है राइट सो जो 14 फैप से आइडल के फर्स्ट चेर के एक्जाम सेकेंडर के एक्जाम होने वाले थे उसको लोग ने कर दे मार्च में क्या बात कर दे सा मतलब जो 14 फैप से एक्जाम होने वाले थे February और March में एक्जाम होने वाले तो आपके एप्रिल में ऐसा हमारा एजम शाहन था लेकिन आप उन लोगों के एक्जाम को पॉस्पॉर्ण कर दिये गया और उन लोग की एक्जाम डेट आ चुकी है तो वह एक्जाम डेट कहा है देखो आपको क्या करना है सिंप्लिय आप खुद भी चेक कर सकते हो आप उनकी ओफिशल वेबसेट पर जाना है और यही पर आपको एक्जामनेशन का सेंटर पर ही आपको साथी चीज मिल जाएगे ठीक है तो यहां से हम लोग ने डाउनलोड किये तो इसके उपर वीडियो भी बनाए तो रिवाइस एक्जाम देट के उपर तो आप देख सकते हो वो पर्टिकुलर क्या था वो सर्कुलर क्या था यह था कि सेमिस्चर वन के एक्जाम 10 मार्च से हो रहे है ठीक है और यहां पर अगला मोग देखे एकदम मैक्जिमम डेट वो एप्रिल है फिर से सुनो एस वाइवी कॉम रिपीटर के एप्रिल से स्चार्ट होगे और 19 एप्रिल तक चलेगे कभी से शुरू होरे पेपर सबके 10 मार्च से सेमिस्चर वन एफ़ाइब कॉम एफ़ाइब यह और लास्ट जो एक्जाम चलने वाला है 18 एप्रिल से लेके 19 मतलब मुझे ऐसा लग रहा है अब आपके एक्जाम एप अब आपके भी होते तो अभी तक सर्कुलर आता था टी वाइब कॉम सेमिस्चर फिफ्ट एमकॉम में पार्ट वन पार्ट टू सेमिस्चर वन टू एं तरी आपके एक्जाम इन्द मंत ऑफ एप्रिल में होगे मार्च का तो कोई चांस नहीं है और मुझे तो लग रहा है पर भी नहीं हो पाईगे इन्द मंत ऑफ मई में होगे उसका अपडेट आएगा मार्च की दस तारिक तक जब यह स्टुडेंस के एक्जाम स्टार्ट हो जाएगे और लोगों का टाइम टेबल आ जाएगा उसके बाद में टीवाइब कॉम मतलब सर हमारा यह साल कप खतम हो होगा ऑगस्त तक अगर आपके मैं में एक्जाम होते हैं तो तीन मेना उसके बाद में और प्रकड़ लोग जून जुराई ऑगस्त मतलब यह अच्छा खासा आपका दिवाली तक गसित लेगा मुझा लग रहा है और सप्टेंबर तक आपका सिक्स सेमिस्चर होगा और टी कोम आपके एक्जाम एप्रील या में होगे अगर एप्रील में होने होते न अपवी तक अपडेट आ जाना चाहता तो एप्रिल एंडिंग या तो फिर मई की शुरुआत में फर्स्ट विक ओफ मई या फिर एप्रिल ओके और M.com और T.Y. के रिलेटेड ही रहेगे पहला T.Y.B.com का एक्जाम होगा फिफ समिस्टर त T.Y.B.A का उसके बाद में ही M.com के एक्जाम स्चार्ट होगी सरपक्का इतना है हमों लोगों को आइडिया हो चुकी जितने सालों समय वीडियो अप्लोड कर रहे है आइडल क्या करता है सब चिस पता है T.Y.B.com का एक्जाम इसके बाद में शुरू होगा 18 अप्रिल है न उसके बाद में होगा विकास ये सारे एक्जाम हो जाने के बाद में ही अगर होता तो अब भी अपडेट कर देता न तो नहीं हुआ है एक हमारा वाट्सअप में ग्रूप है T.Y.B.com और ये सभी इस्टुडेंस के लिए आइडल के लिए आप ग्रूप में आइड हो सकते हो लेकिन आप टेलिग्राम में जॉइंट हो जाओ लिंक आपको डिस्क्रिशन मिल जाएगी जो आपके लिए बहुत हिल्फुल रहेगा प्लस हमारे पास में रिकॉर्डेट लेक्चर से अकाउंट के अगर कोई स्टुडेंस बाई करना चाहता है तो प्लीस आप देवे नंबर पे कॉल कर सकते वेरी इंपॉर्ड इनिमेटिव है और अगर कोई स्टुडेंस चैनल का सब्सक्रिशन बाई करना चाहता है वो स्टुडेंस भी क्या कर सकते हमें कॉल कर सकते बाई करने वाले इस्टुडेंस को जो पेड़ अप सब्सक्रिशन होगा उनको एक अलग बेनिफिट रहेगा आप कॉल करके पुछा हमारे टिम आपको पुरा सपोर्ट करेगी उमिद कर तो ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मिटियो रहोगा दोस्तों अब आपको पता चल गया रहेगा माई की स्चार्टिंग या तो फिर एप्रिल के एंड में ही ये सारे एक्जाम्स होगे तो टैंकी सो मच बाई बाई